नमस्कार, मैं हूं आपके साथ कावेंद्र चौहान और अब हम आपको दिखाएंगे देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें विस्तार से टॉप फाइव न्यूज में। लेकिन उससे पहले देखिए सुर्खियां। तो बात करते हैं किसानों की। आज पचपनवें दिन भी किसान आंदोलन जारी है, लेकिन सरकार और किसानों के बीच होने वाली बैठक को टाल दिया गया है। बुधवार को दोपहर दो बजे दिल्ली के विज्ञान भवन में होगी दसवें राउंड की बातचीत। तीनों कृषि कानूनों को वापस लेने पर किसान अभी भी अड़े हुए हैं। ऑल इंडिया किसान संघर्ष कमेटी ने सरकार को आगाह किया है। उन्होंने कहा है कि मुद्दों को लंबा खींचकर अगर किसानों को थकाना सरकार की मंशा है तो ये गलत कर रही है सरकार। किसान आंदोलन के बीच एनआईए ने करीब बारह लोगों से भी पूछताछ की है। सिख फॉर जस्टिस संगठन और खालिस्तानी कनेक्शन को लेकर भी बात की गई है। इस सब में सबसे अहम है कि चालीस लोगों को एनआईए ने समन भी किया है। अब बात करते हैं वेब सीरीज तांडव की। अमेजन प्राइम वीडियो पर पंद्रह जनवरी को रिलीज हुई वेब सीरीज तांडव के रिलीज होने के बाद से ही इस पर विवाद शुरू हो गया है। कई संगठन और बीजेपी नेता इस पर प्रतिबंध लगाने की मांग कर रहे हैं। इस सीरीज को लेकर लखनऊ के हजरतगंज थाने में एफआईआर दर्ज कराई गई है। एफआईआर में कहा गया है कि इस सीरीज में हिंदू देवी देवताओं का अपमान किया गया है और जातीय भेदभाव से भरी टिप्पणी की गई है। यह एफआईआर अमरनाथ यादव नाम के सब इंस्पेक्टर ने दर्ज कराई है, जो खुद को हजरतगंज थाने में तैनात बताते हैं। इसके साथ ही मध्य प्रदेश सरकार भी तांडव वेब सीरीज बनाने वालों पर केस दर्ज करने की तैयारी में है। प्रदेश के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने बयान जारी करते हुए कहा है कि जिस तरह से हिंदू भावनाओं के साथ खिलवाड़ करने की कोशिश की गई है, विपक्षियों को इस पर जवाब देना चाहिए। इसके साथ ही ग्रेटर नोएडा में भी एफआईआर दर्ज की गई है, जिसमें सात लोगों को आरोपी बनाया गया है। तो वहीं करणी सेना भी अब तांडव वेब सीरीज के विरोध में आगे आ गई है। वहीं यूपी में सीएम योगी आदित्यनाथ की नजर भी तांडव को लेकर टेढ़ी हो गई है। सीएम के मीडिया सलाहकार शलभमणि त्रिपाठी ने कहा है कि हिंदू भावनाओं को आहत करने के लिए निर्माताओं को बड़ी कीमत चुकानी होगी। अब बात करते हैं क्रिकेट की दुनिया की। युवा भारतीय टीम ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ चौथे टेस्ट में तीन विकेट से जीत दर्ज कर चार मैचों की बॉर्डर गावस्कर सीरीज पर दो एक से कब्जा कर लिया है। सीरीज में मिली जीत पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी भारतीय टीम को बधाई दी है। उन्होंने चौथे टेस्ट में मिली जीत के बाद ट्वीट कर टीम इंडिया की प्रशंसा की है। वहीं टीम इंडिया के नियमित कप्तान विराट कोहली ने ट्वीट कर लिखा है कि क्या जीत है, यस, जिन लोगों को एडिलेड में हार के बाद टीम की काबिलियत पर संदेह था वो इसको देख लें। इस जीत पर क्रिकेट से जुड़े कई दिग्गजों ने भी भारतीय टीम को बधाई दी है। भारत ने लगातार दूसरी बार बॉर्डर गावस्कर टेस्ट सीरीज पर कब्जा किया है। चौथे मैच में जीत के साथ ही भारतीय टीम ने ब्रिस्बेन में जीत का स्वाद भी चख लिया है। ऑस्ट्रेलिया टीम को इस मैदान में तैंतीस सालों में पहली बार हार का सामना करना पड़ा है। इससे पहले उसे ब्रिस्बेन में आखिरी बार नवंबर उन्नीस सौ अट्ठासी में वेस्टइंडीज के खिलाफ हार का सामना करना पड़ा था।
अब बात करते हैं महाराष्ट्र ग्राम पंचायत चुनाव की। इसमें बीजेपी सबसे आगे है, वहीं शिवसेना को पछाड़ एनसीपी दूसरे नंबर पर है। आपको बता दें, ये चुनाव किसी पार्टी के चिन्ह पर नहीं लड़े जाते। इसके बावजूद सभी दल अपने समर्थकों को जिताकर अपनी जमीन मजबूत करना चाहते हैं। अब तक के नतीजों के मुताबिक भारतीय जनता पार्टी ने सबसे ज्यादा तीन हजार दो सौ तिरसठ सीटों पर जीत दर्ज कर ली है। दूसरे नंबर पर है राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी, जिसने दो हजार नौ सौ निन्यानवे सीटों पर जीत दर्ज की है। शिवसेना ने दो हजार आठ सौ आठ सीटों के साथ तीसरे नंबर पर कब्जा जमाया है। वहीं कांग्रेस ने भी दो हजार एक सौ इक्यावन सीटें जीती हैं। बीजेपी को कुछ झटके भी लगे हैं। प्रदेश अध्यक्ष चंद्रकांत पाटिल, पूर्व प्रदेश अध्यक्ष राव साहब दानवे पाटिल, कांग्रेस छोड़कर बीजेपी में आए राधाकृष्ण विखे पाटिल व राम शिंदे जैसे दिग्गज नेताओं के क्षेत्रों में समर्थित उम्मीदवारों को हार का मुंह भी देखना पड़ा है। अब महाराष्ट्र से निकलते हैं मुंबई की ओर। सुशांत सिंह राजपूत सुसाइड केस मामले में बॉम्बे हाई कोर्ट ने सख्त टिप्पणी करते हुए अर्नब गोस्वामी के रिपब्लिक टीवी और टाइम्स नाउ चैनल को लताड़ लगाई है। कोर्ट ने कहा है कि दोनों चैनल अपने दायरों से बाहर जाकर खुद ही पुलिस, वकील और जज बन गए और फैसला भी सुना दिया। दो सौ इक्यावन पेजों के इस फैसले में बॉम्बे हाईकोर्ट ने कहा है कि दोनों ने एक दूसरे से ज्यादा स्मार्ट बनने के चक्कर में सच्चाई और न्याय की दिखावटी लड़ाई शुरू की। उनकी धारणा है कि मुंबई पुलिस लोगों के अधिकार की रक्षा नहीं करती। इन्होंने सीआरपीसी के आदेशों और कानून व्यवस्था की जिम्मेदारी को भी हवा में उड़ा दिया। तो ये था आज का टॉप 5 न्यूज। बताइएगा आपको कैसा लगा और इससे पहले चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा और कमेंट सेक्शन में भी लगातार अपनी बातें, प्रतिक्रिया हमको देते रहिएगा। बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए बने रहिए News World India के साथ। धन्यवाद।